देवास में किसानों पर मौसम की मार पड़ी है। खेतों में पानी भर जाने से किसान परेशान हैं। किसानों की सोयाबीन की फसल खराब हो जाने की कगार पर पहुंच चुकी है। ऐसे में किसानों के माथे पर चिंता की लकीरें हैं।
देखिए किस तरह से किसानों की सोयाबीन की पीला सोना जिसको मालवा में कहा जाता है, उसकी फसल खेत में खड़ी हुई है, फसल कटने को तैयार है, लेकिन बारिश, इस बारिश ने, आफत की इस बारिश ने खेतों में पानी भरे होने के कारण किसान अपनी फसल नहीं काट पा रहा है। हम बात करेंगे कुछ किसानों से। क्या शुभ नाम है दादा आपका?
धन्नालाल पटेल।
पटेल साहब, कब से क्या करते हैं आप?
खेती करते आ रहे हैं।
कब से कर रहे हैं आप खेती?
ये समझ लो पंद्रह साल से पंद्रह साल के।
पंद्रह साल से। किस तरह से आपके खेतों में, खेतों की क्या हालत है, पूरा विस्तार से बताएं आप।
अभी हाल में खेतों की ये हालत है कि इस बारिश से पानी पूरे खेत में बह के जा रहा है। नाले नाले काट के जैसे नाले बन गए हैं खेतों बीच में, और खड़ी फसल जो आ गई है, तैयार हो गई, वो सड़ सड़ के नीचे गिर रही है, सड़ के नीचे गिर रही है कि उसमें अब कुछ भी नहीं बचा है खेतों में। अब जो हाल फिलहाल में न तो थ्रेसर उतर रही है, न ट्रैक्टर जा पा रहा है, न मशीन उतर रही है, किसी प्रकार का नहीं, सब चौपट हो गया मामला।
क्या शुभ नाम है आपका?
मेरा नाम कमल किशोर मुकाती है। हाँ
मुकादी जी, किस तरह से आप आपके खेत में जाते हैं, किस तरह से फसलों को देख के क्या लगता है, आपके मन में क्या पीड़ा होती है?
सर, फसल तो क्या है कि पानी से तो बहुत परेशानी आ रही है, जानवरों से भी परेशानी आ रही है और फसल अभी खेत में पानी नहीं उतरने दे रहा है और एक पर बीघे कम से कम आठ से दस हज़ार रुपये बीघा खर्चा हो रहा है, पर अब लागत में वो भी नहीं बैठ रही है।
किस तरह से आप जब फसल आई थी, क्या सोचा था आपने, आज क्या हो गया?
भाई हमने सोचा था कि एक तो अच्छा भाव मिल जाए और अच्छी चीज़ें मिल जाए तो किसान थोड़ा उन्नत हो, पर यह तो माइनस में जा रहा है।
किसान माइनस में जा रहा है, ऐसा कहना है यहाँ के किसानों का। देखिए किस तरह से हम अपने दर्शकों को दिखाते हैं। मैं इस वक्त खड़ा हूँ खेत में, देखिए ये जो फसल है पक के तैयार हो गई। मालवा का पीला सोना कहा जाने वाले सोयाबीन को अब काला या किसी की नजर लग गई ऐसा बोल सकते हैं। देखिए किस तरह से अपने कैमरामैन को झूम करके फसल को दिखाएं, किस तरह से फसल ये सोयाबीन की यहाँ पर खड़ी हुई है, फसल कटने को तैयार है, लेकिन खेतों में जो ये लौटते हुए मानसून ने किसानों को किस तरह रुलाया है, फसल किस तरह से पूरी बर्बाद हो रही है। देखिए हमारे साथ एक युवा किसान है, हम उनसे बात करेंगे। दादा, क्या शुभ नाम है आपका?
लोमेश पटेल।
पटेल साहब, किस तरह से आप फसल देख रहे हैं आपकी,
अब क्या इसमें तो कुछ मिलना है नहीं, ये तो ख़राब ही हो जाएगी पूरी, बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है आगे।
कितनी मेहनत लगती है ये आपको सोयाबीन खेती करने में,
अब इस किसान की मेहनत का तो कोई कह नहीं सकते कितनी मेहनत लगती है। तीन बार चार बार दवाई स्प्रे करना है, फिर उसमें खाद वगैरह भी डालना है, फिर उसकी बोई जुताई हकाई उसका खर्च है, बहुत खर्च लगता है उसके अंदर।
क्या करेंगे अब आप इस?
अब क्या करेंगे, ऊपर वाला अगर दे दे थोड़ी बहुत निकल जाए तो ठीक है, नहीं तो फिर जाएगी वो तो पूरी की पूरी। बिल्कुल।
देखिए किस तरह से ऊपर वाले के भरोसे हैं, कह रहा ऊपर वाला कुछ दे दे तो ठीक है, नहीं तो पूरी फसल जो है बर्बादी की ओर खड़ी हुई। इस बर्बादी का कारण अगर कहें तो लौटता हुआ मानसून है। हम अपने NDTV के दर्शकों को दिखाते हैं किस तरह से जो देवास जिले में दो दिन से लगातार हो रही बारिश के चलते खेतों में पानी भरा गया है। मालवा का पीले सोने को अब किसी की नजर लग गई है, जो खेतों में पड़े हुए फसल में भी अंकुरित बीज अंकुरित होने लगे हैं। ले देख के हम बात करें तो पूरे सोयाबीन की फसल बर्बाद हो गई है। मेरे कैमरा सहयोगी पप्पू चौहान के साथ NDTV से अरविंद चौक से देवास।